वेल्कम गाइज इस इस मैं थर्ड पार्ट अफ दे कंप्रेसर जो हम साड़ साथ एच्पी का फिट कर रहे थे आपको लास्ट वीडियो मैंने इसकी फिटिंग दिखाए थी पिस्टन देंग्स क्रैंग की इसकी फिटिंग दिखाए थी तो मैंने आपको बोला था कि मेरी अब को आपको बॉल्स मैंने घ्राइंड कर दी है प्ले हैट्स है है इसक इंट्र कुलर ने आ गया है यह देखिए तो मैं इसकी फिटिंग करने जा रहा हूं तो आपको दिखाता हों कैसे फिटिक किया जाता है है और और को शुच्छ रहेगी आपको बल्कुल बारिकी से ताकि आपको लोगों को फिटिंग करने में कोई दिखरता हैं तो सबसे पहला पॉइंट की वाल्स पर अच्छी तरह उस पर ग्राइंड कर लिजेगा रेगमार के पत्ते पे प्लेट्स ग्राइंड करा लिए अगर प्लेट में दाग हैं हमारी प्लेट में तो जंक खाई भी आप पहले वीडियो में देख सकते हैं कैसी प्लेट की कंडिशन दे और अब देखिए कि क्या कंडिशन है तो जुड़े रहे हैं वीडियो लास्ट तक आपको अच्छी लगे कि मेरी वीडियो लाइक करिए गा शेय करिए यह सब्सक्राइब कीजिए गा मेरे चैनल और सब्सक्राइब कर रहे हैं इतना ध्याना किया है फिट करें पिस्टन विट करें कुछ भी विट करें डेस पार्टिकल जैरा भी नहीं होना चाहिए उसके अंदर तो कोशिर कीजिएगा पूरा साफ सब्सक्राइब करके विसम पेस्टिंग लगाएंगे कि अधिए इतनी बारीकी से अना पॉंड लगा रहे हैं ताकि वाल के अपर नहीं जाए है अना पॉंड अगर यह वाल के बजा के चिपक जाएगी तो यह आपका हैट काम करना काम नहीं करेगा तो कोशिश कीजेगा बिलकुल हलके हाथ से लगाएगा अना पॉंड ताकि उस पर ना जाए अब इसके आउटर डायर पे लगाएंगे ना पॉंड इनर डायर पे यह दू जगे ही लगती है और बाकिया सिर्फ आउटर डायर पे लगती है और नहीं लगेगी झाल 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 यह आमारे रहत पे लगी अब सिलन्टर पे जाएंगे उसको सुनां कर नो अपसी लेंडर कर देते हैंब सिलन्टर पे लगाता हैं कि सिलेंडर में सिफ आउटर डाया पे लगेगी अंदर नहीं जानी चाहिए एनवांड अंदर जाई तो वाल से चपा हुआ जाए उसका कोई फादा नहीं है कि अब देखरें सिलेंडर के आउटर पर ही पेसिंग लगाई दा रही है आपको मैं पेसिंग बता को हम कौन सी यूज़ करते हैं अब दो मिन मुझे टाइम बता हुआ है देखें हमारी पेसिंग है एनवांड 666 T max हम यह पेसिंग यूज़ करते हैं बाकि आप कोई भी यूज़ करें वह आपके आपके वांद जो अवेलबिल आप उसको एनवांड लगा सकते हैं कि अन्यव руки कि प्अधार हो प व्यूज़ खोए जाए जाता है कि जब इसको छोड़ाया जाता है जो सको को फोले आता है झालने में आसानी होती है यह एत्शागा बाकी यह एनवांड सब्सक्रियंद आदिखों पूरे राउंड सिलेंडर पर लग गी है है ना बॉर्ण अब देखते हैं हमारा इनर में कहीं नहीं जाने का चांस दिया हमने आउटर पर लगाई है अब हम उसको वापसी हैड के पर जाते हैं प्लेट रखते हैं प्लेट के पर हलकिसी एनबॉर्ण लगाएंगे आपको दिखाता हूं यह देखिए प्लेट अब एक शीच का दियान आपको मैं इस पर दूसरी प्लेट से लिखाता हूं जो यह बड़े सुराक है यह उपर की साइड रहेंगे और यह चोटे सुराक है यह वाल के उपर जाएंगे यह वाल के उपर रखे जाएंगे जैसे अब देखिए इदर बड़े सुराक है और इदर चोटे सुराक है यह के वहाल की तरफ जाएंगी दोनों कि लगा देख रहे हैं हम थोड़ी सी अना पॉर्ण इसके उसके सुराखों पर लगा रहे हैं जहां पर सड़ जाते हैं ताकि थोड़ी लीकेज के चंसिस ना रहे आपको वाल दिख रहोंगे अंदर की साइट यह चोटे सुराखों की साइट है बड़े सुराख उसके उपर है जहां से हवा अंदर जाएगी यह चोटे सुराख है यह आपके वाल पे इदर वाल पे जाएंगे प्लेट पे एनबाउन लगी है अब हम उसको उठाके सिलेंडर पे लगाएंगे आप यह चोटे सुराख जाएंगे वाल वाली साइट जो वाल हैट सिलेंडर पे लगे उस पे जाएगा और फिर हम आपको फिटिंग करके दिखाए कई लोग एनबाउन लगाने में बहुत गल्ती करते हैं वो पूरे उस पर पूरे एड़ पर लगाते हैं वाल पर चली जाती है एनबाउन जिसका जिसकी वएसे कंप्रेसर में हवा बनाता ही नहीं है और लोग सोचता कि कंप्रेसर में कोई कमी है प्लीज इस चीज का ध्या लगाई जितनी जुरूर होता है अब देख सकते हैं प्रोसेस है कुछ ऐसा डिफरेंस नहीं है एनबाउन लगाने में किसी और जैसे दूसरे हैट भी लगाई थी आप ऐसी है भी लगा रहे हैं पहले हैट भी लगाएंगे फिर सिलेंडर पर आनबाउन लाएंगे प्रिणे क हैस works को विठा को व्यंटेड के लिए वह फिर उसको हैड को उठा करेंगे और पहले हैट के ओपर प्रेड रखेंगे कोड़ी ब dorबने नहीं रखेंगा आपका हैड कभी भीधानी होगा इसके अंदर 2 कि आपते सकते हैं हेट पर पूरे लग गी है हमारी है न मॉन अब इसके फोल्स पर लगाएंगे जहां हमारे सब्सक्राइब आते हैं है कि कि अ करा है कि है कि है कि है कि है यह पर कमप्लीट हो गई हमारी प्रेस्टिंग अम वह उदर जाएंगे इसलेंडर पर लगाने कि सिलेंडर पर इसी पर भी आउट रही लगेगी अंदर की तरफ नहीं लगेगी इस चीज का बहुत द्यान अखिएगा ना ज्यादा एनबॉर्ण लगाने से कोई फायदा होने वाला है कि एनबॉर्ण ज्यादा लगेगी गुल्टा नुक्सान ही करेंगी है अप्रॉर्ण का लगा लगुट Audi लगेगी अई श्समा लगेगी के लगे दोये वहीuced खंद को कि लाफ का लगे हैँ करण दो फ्रॉर्ण तरॉर्ण कौन तो जबी गरेगी नहीं उसके देखे प्लेट का फिर्स आपको बता रहां एक बर छोटे सुराख है वह वाल के उपर जाएंगे अभी देखे देखे बड़े सुराख उपर को है और चोटे सुराख नीचे कर गये और यह वाले चोटे सुराख आपके जाएंगे हैड के उपर वो जो वाल रखे है उस पर जाएंगे इस पर यह ना बाणा लिचल की पेस्ट करेंगे करने जा रहे हैं इस पर देखें प्लेट को लास तक पकड़के रखना है नहीं तो आपका वाल निकल जाएगा अंदर से इसी का ध्यान रखेगा अब उसके हम नट कसेंगे कसने पूरे नहीं है हलके आज से कसने थोड़ा लूज चोड़ना को कि हमें इसका इंट्रकूलर पिट करना है देखें कोई भी नट हम पूरे नहीं है पूरा नहीं कसेंगे ख़ल के हाथ से लेंगे अब आते हमारे इंट्रकूलर के पिटिक के बारी यह हमारा इंट्रकूलर है थोड़ी सी स्टेफलोन टेप लपेट दीती है लीकेज नहीं हो यह कॉपर वाशर्स जो इंट्रकूलर और नट के बीच में लगेंगी जिससे हमारे यहां लगती है जितना गाप हो सबसे कॉपर वाशर्स लगती है इसमें दो दो कॉपर वाशर्स लगती है जिससे लीकेश नहीं आती कि देखें पहले कॉपर वाशर्स रखेंगे मैं आपको बता है दो इसमें दो की रिक्वार्मेंट है अकॉर्डिंग टू गैप हमने चेक किया दो की रिक्वार्मेंट है हम दो लगा के इस पर फिट कर रहे हैं कि दूसरी साइट भी दो लगाई है देखें ग्याप पूरा कवर हो गया आप देख सकते हैं आपको वीडियो में कहीं उसमें ग्याप नजर नहीं आ रहा है उसके इंट्रकूलर नट के बीच में हुआ हुआ है और आप अब देखें पहले हम इंट्रकूलर की नट्स कश रहे हैं अभी हैड के स्ट नहीं कर सेगे और उनको शाया नहीं है पहले इंट्रकूलर की में अगर इंटेकॉलर के नट कर से पहले कर देंगे तो इंटेकूलर हमारा सेट नहीं होता है हमें हैट के नट बात में करसने होते हैं कि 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 अच्छे तर्ट कर दिया हमें इसको एक रसे दूसरी तर्फिर कर दें चेज़ाइट कि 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 देखे हमारा कूलर कर चुका है अच्छी तरह किसे अब हम उसके बाद हैड के सट कर सेंगे अब हैड के सट को अच्छी तरह कर सेंगे कि अच्छी तरह कि अच्छी तरह कि इससे हमारा इंट्रफूलर का तूटने का भी डर नहीं रहता और लीकेज रहने के चंसे भी बहुत कम रहते हैं ना के बराबर ही होते इसलिए हम ऐसे करते हैं इसको कि अच्छी तरह कि आगाए है है चारों के चारों स्टी गए गए इह जissements किस तरह किए अधिक लाते हैंगे हरा आप हरा हुआ हरा है हरा है हरा है हरे निल्ट का दुख हो जिसे benti हरा हरा हर ऐ हर यह हरा हर दो है कि आट आप अब कि अब अब हमारे तर्स पूरा कंप्लीट आई है थम्प्रेसर आपको वील घुमा के चेक कराते हैं इसकी नॉइस कैसे यह रहेता है पिस्टन चेक कराते हैं देखिए आप देख सकते हैं कितना पेरा सक्षन ले रहा है और दूसरे हैड कर चेक कराता हूं यह देखिए तो गाइस कैसे लगी मेरी वीडियो प्लीज लाइक कीजिए शेक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल मैं आपको और कंप्रेसर की रिपेरिंग दिखाता रहूंगा और जुड़े रहे हैं मेरे चैनल से तो आग की लिए गुडबाए टेक केर